तो एक बार फिर से आप सभी का इस नए वीडियो में स्वागत है। हम बात करेंगे शुक्र के बारे में और सबसे बड़ा जो हमारा इस वीडियो का टॉपिक है वो है कि आपको मनपसंद की लड़की से या फिर मनपसंद के लड़के से शादी करनी है तो वो किस प्रकार से आप कर सकते हैं। ये वीडियो मैं आप लोगों की रिक्वेस्ट पर ही बना रहा हूँ। बहुत लोग ये रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें कुछ ऐसी रेमेडी दी जाए, हमें कुछ ऐसे उपाय बताए जाएँ जिनके माध्यम से हम हमारे जो मन चाहे काम है वो कर सकें। तो आप ही लोगों की रिक्वेस्ट पर मैं इस प्रकार के वीडियोज़ अभी लेकर आ रहा हूँ लगातार और अब आगे भी इस प्रकार के वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगी। तो ये जो उपाय हैं वो बिल्कुल आजमाए हुए उपाय हैं और ये उन्हीं लोगों के, आप ही लोगों के द्वारा आजमाए गए उपाय हैं। बट आप अगर इनको पूरे मन से करते हैं, अगर आप इनको रेगुलर करते हैं, जिस प्रकार से आपको बताया गया होता है उसी प्रकार से करते हैं और आपको इसमें करते समय ब्रह्मचर्य का पालन जरूर करना होगा, सात्विक रहना होगा और आपको झूठ बिल्कुल भी नहीं बोलना, यानी आपको एक सही तरीके का जो पालन है, एक निश्चित रूल है जिनका पालन आपको करना होगा, तभी ये उपाय काम करेंगे, वरना ये उपाय काम नहीं करते। तो सबसे पहले अगर बात करें मनचाहा लड़का या फिर मनचाही लड़की से अगर आपको शादी करनी है तो इसमें मेन जो पार्ट होता है वो शुक्र का रोल होता है और शुक्र का रोल इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो अगर आपका कुंडली में शुक्र बहुत ज़्यादा कमज़ोर है तभी आपको इस प्रकार की दिक्कतें आती हैं। शुक्र या तो केतु के नक्षत्र में बैठा हो या फिर शुक्र राहु से पीड़ित हो या फिर शुक्र किसी प्रकार के अन्य ग्रह से पीड़ित हुआ या फिर वो अस्त हो गया या फिर वो वक्री हो गया या फिर वो नीच की स्थिति में बैठा हो या फिर वो किसी अन्य ऐसे ग्रह के साथ बैठा हो जहाँ पर आपको कुछ मिलने वाला नहीं है, आपको लग्जरी की चाहत भी मन में ख़त्म कर देता है, आपको वो सारे सुख भी कम मिलते हैं जो आपको एक व्यक्ति होने या आपको एक स्त्री होने के नाते मिलने चाहिए, आपको वो वैवाहिक सुख भी उतना प्रदान नहीं करता और सारी जो अन्य चीज़ें हैं वो भी आपको लाइफ में धन संबंधी जो ज़रूरतें हैं वो भी आपकी पूरी तरीके से ठीक प्रकार से पूरी नहीं हो पाती। तो इसमें जो मेन रोल होता है वो शुक्र का ही होता है और आपको इसमें ये देखना है कि आपके कुंडली के अकॉर्डिंग आपको कौन सा प्लेनेट इसमें प्रभावित कर रहा है। बट ये वीडियो शुक्र के ऊपर ही बेस्ड है, तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। अब इस उपाय को सभी उम्र के लोग कर सकते हैं, चाहे आपकी उम्र कुछ भी हो, कितने भी हो, और आप चाहे स्त्री हो या फिर आप पुरुष हो। तो आपको ये उपाय रेगुलर करना है, यानी आपको जितने दिन का बताया जाए उतने दिन का करना है, यानी आपको लगभग सात दिन तो ये उपाय करना ही है। उसके बाद आप खुद देखेंगे कि आपको इसका जो प्रभाव है वो निश्चित रूप से देखने को मिलेगा और इसका जो प्रभाव है काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव देखने को मिलेगा। अगर आपका काम बन जाता है तो उसके बाद आप ये जो अंत में आपको बताया जाएगा इस वीडियो में वो काम भी ज़रूर करें। तो आप अगर वो काम करते हैं तो आपके लिए ये एक पूरी प्रक्रिया है इस उपाय की जो पूरी हो जाएगी। अगर आप अंत वाला काम नहीं करते जो इस वीडियो में बताया जाएगा तो आपको दिक्कत भी आ सकती है, फिर से आपका जो रिश्ता है वो टूट भी सकता है या उसमें किसी प्रकार की समस्या आ सकती है।
तो हमारा जो उपाय है वो कुछ इस प्रकार से, देखिए आपको सबसे पहले तो शिव जी की जो आराधना है वो करते जाना है। आपको सोमवार से स्टार्ट करना, शिव जी की आराधना आपको ज़रूर करनी है, इसमें रेगुलर करनी है। इसके अलावा आपको परफ्यूम का इस्तेमाल करना है और वो आपको शुक्रवार से करना शुरू करना है, यानी शुक्रवार को आप अपने जब भी आप स्नान करते हैं तो परफ्यूम का इस्तेमाल ज़रूर करें। अब आपको क्या करना है, जैसे ही आप किसी भी सोमवार से शिव जी की उपासना शुरू कर दें और फिर उससे नेक्स्ट जो आगे आने वाला सोमवार के बाद का जो शुक्रवार है उससे आप ये उपाय करना शुरू कर दें आप परफ्यूम वाला, तो उसके बाद से आपको ये उपाय भी शुरू करना होगा। तो आप उसी शुक्रवार से शुरू कर सकते हैं या फिर उससे अगले शुक्रवार से भी शुरू कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इसमें करना है कि आपको कुछ ऐसे जो सौंदर्य प्रसाधन सामग्री है, जैसे कुछ क्रीम वगैरह या कुछ सिंदूर वगैरह, ऐसी सामग्री आपको लेकर आनी है और वो कुछ भी हो सकती है सामग्री, आप अपने अकॉर्डिंग डिसाइड करें, बट वो सौंदर्य सामग्री ही होनी चाहिए और वो वो सामग्री होनी चाहिए जो मैरिड स्त्रियाँ, जो लेडीज़ जो काम में लेती हैं विशेषकर, जो वो सामग्री उसमें ज़रूर होनी चाहिए और वो सौंदर्य सामग्री ही होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ एग्जाम्पल दिया हूँ, सिंदूर या फिर जो परफ्यूम वगैरह का एग्जाम्पल दूँ या फिर आपको किसी क्रीम का एग्जाम्पल दूँ जो आपको सौंदर्य को बढ़ाती है। तो ये आपको कुछ ऐसी सामग्री लेकर आनी है। वो सामग्री अब आपको अगले सात यानी शुक्रवार तक, सात शुक्रवार तक आपको इसमें शिव जी की उपासना हर सोमवार तक, सात सोमवार तक करते जानी है और सात शुक्रवार तक आपको जो मैरिड स्त्रियां हैं उनको वो सामग्री थोड़ा थोड़ा करके, यानी एक एक पीस करके आपको थोड़ा थोड़ा उनको दान करते जाना है और सात दिन तक आपकी सामग्री ख़त्म ना हो, ये आपको ध्यान रखना है। इतनी सामग्री आपको लेनी है और ये सामग्री आपको उनको दान करनी है रेगुलर बेसिस पे। और आपको हो सकता है आप अगर चेंज करना चाहें इसमें, या पहले शुक्रवार को जिनको वो सामग्री दी थी वो आप दूसरे शुक्रवार को भी उन्हीं को दे सकते हैं या फिर किसी दूसरे स्त्री को भी दे सकते हैं, बट इसमें ध्यान ये रखना है कि वो मैरिड होनी चाहिए। बट आपको ये जो सामग्री है वो आपको शुक्रवार को ही दान करनी है, ये आपको ध्यान रखना होगा। सोमवार को इसका दान नहीं करना। सोमवार को आपको क्या स्पेशल करना है वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। एंड की जो प्रक्रिया है उसमें आपको सोमवार को वो काम करना है। तो यहाँ पर आपको सौंदर्य सामग्री देनी है और सात ऐसी स्त्रियों को जो मैरिड हों और अगर उनकी शादी हुए बहुत ही कम समय हुआ, एक साल से भी कम का समय हुआ, तो उनको अगर आप देते हैं तो ये उपाय बहुत ज़्यादा इफेक्टिवली काम करेगा और जिनकी जितनी जल्दी यानी जितने अभी अभी जिनकी शादी हुई है उनको आप देते हैं तो और भी सही तरीके से उतना ही ज़्यादा प्रभावी तरीके से ये उपाय आपके लिए काम करने वाला है। तो अब आपको क्या करना है, ये सामग्री आप देते जाएंगे सात शुक्रवार तक। सात शुक्रवार तक आपको अपनी जो पूरी सामग्री है जो आप लेकर आए थे वो पूरी सामग्री आपको दान में दे देनी है। तो ये तो दान आपने कर दिया। ये दान करने के बाद अब आपको क्या करना है, जो सोमवार के दिन आपको अब करना है, देखिए आपको 21 चांदी की गोलियां लेकर आनी है और वो गोलियां उनका आकार चने के आकार जितनी वो हो सकती हैं, उससे थोड़े छोटे भी हों तो भी चलेगा। तो वो 21 गोलियां आपको वहां पर लाकर रखनी है जहां पर आप अपना धन रखते हैं, जहां पर आप अपना कैश के रूप में पैसे अपने घर में रखते हैं। भले ही अगर आप अपने पैसे अपने बटुए में रखते हो तो आप अपने बटुए में वो 21 गोलियां रखें। उसके बाद आपको शुक्रवार को तो कुछ नहीं करना, शुक्रवार तो आपके यानी ख़त्म हो जाएंगे, आप पूरा दान कर देंगे तो उसके बाद शुक्रवार को आपको कुछ भी नहीं करना। बट आपको सोमवार को आपको जो शिव जी की आराधना कर रहे थे वो आपको रेगुलर रखनी है और वो जो आप चांदी की गोलियां लेकर आए हैं वो गोलियां आपको प्रत्येक सोमवार को चांदी की एक एक गोली आपको शिव जी के वहाँ पर मंदिर में चढ़ा कर आनी है। और मंदिर में आप चढ़ाते समय अपने जो मन चाहा, अगर आप जिस भी लड़के से शादी करना चाहें या जिस भी लड़की से आप शादी करना चाहें, उसका ध्यान करके यानी उसका जो फोटो अपने मन में बनाकर, उसकी तस्वीर अपने मन में बनाकर शिव जी से हाथ जोड़कर प्रार्थना करेंगे तो शिव जी आपकी जो आराधना है वो पूरी करेंगे, आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। और जो आपको इसका जो फल है, जो आपने शिव जी की आराधना करी है उसकी वजह से बहुत ही अच्छा फल मिलेगा और आपका जो मैरिड लाइफ है काफ़ी अच्छी होगी। तो रेगुलर 21 सोमवार तक आपको फिर भी करते जाना है आगे रेगुलर, जब तक वो आपकी गोलियां पूरी ना हो जाएं, 21 सोमवार आपके पूरे ना हो जाएं। 21 सोमवार जैसे ही आपके पूरे होंगे उसके बाद आपको शिव मंदिर नहीं जाना है। उसके बाद आपको ये देखना है कि आपके पास जो जो भी आपका रिश्ता जिससे भी आप करना चाहते थे वो खुद चल कर आएंगे सामने वाले और आपका वो रिश्ता हो जाएगा। उसके बाद कहीं ना कहीं आपको ये उपाय ज़रूर करना है कि आपको एक साथ जो आप जहाँ पर गोलियाँ चढ़ा कर आ रहे थे, 21 गोलियाँ आपने एक एक करके चढ़ाई, वहाँ पर उसी मंदिर में आपको जाना होगा और वहाँ पर हाथ जोड़कर उनसे जो आपने प्रार्थना करी थी, पहले जो आपने विनती करी थी अपनी मनपसंद शादी के लिए, वहाँ पर आपको एक बार उनको शिव का जो स्तोत्र है, शिव स्तोत्र का पाठ वहाँ पर करें और शिव जी को इस अपने काम के लिए धन्यवाद आपको ज़रूर करना होगा। उसके बाद आपके वैवाहिक जीवन में भी किसी प्रकार की अगर समस्या आती है तो वो नहीं आएगी, आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। हालांकि ये उपाय वो लोग भी आजमा सकते हैं जिन लोगों के वैवाहिक जीवन में शादी करते ही किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।